हेलो दोस्तों, नमस्कार। Stock market share YouTube channel में आपका स्वागत है। अभी हम बात करने वाले हैं vikas ecotech limited share की, क्योंकि इससे संबंधित बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के आई है और पिछले दो दिनों में देखा गया है कि दो बहुत बड़ी न्यूज़ निकल के इसमें आई है और वो भी प्रमोटर से संबंधित। तो हम हम इस वीडियो में उसी न्यूज़ को डिटेल से जानने वाले हैं और देखने वाले हैं कि आखिर जो प्रमोटर्स हैं उनसे संबंधित क्या न्यूज़ निकल के आई है और वे प्रमोटर हैं वो कैसे अपने स्टॉक को बढ़ाते हुए नज़र आए हैं। साथ ही साथ हम इस वीडियो में ये भी देखने की कोशिश करेंगे कि ये जो इसका अगला क्या सपोर्ट होने वाला है, इसका रेसिस्टेंट लेवल क्या दिखा रहा है। साथ ही साथ इसका हम ये भी देखने देखने का प्रयास करेंगे कि दिसंबर का इसका जो टारगेट दिया जा रहा है वो कितना दिया जा रहा है। तो इन सब चीज़ों पे ही हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों, बिना किसी देरी के वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें अगर आज के चार्ट पैटर्न की, तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि आज ये फिलहाल लगभग सात दिसंबर को डेढ़ परसेंट की इसमें गिरावट देखी गई है और तीन रुपये तीस पैसे पे एन पे ये ट्रेड करते हुए बंद हुआ है। वहीं अगर हम पाँच दिन की चार्ट पैटर्न की बात करें तो इसने अपने शेयर होल्डरों को साढ़े चार परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के दिया है, जबकि एक महीने की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अपने शेयर होल्डरों को ये नौ से दस परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के दे चुका है। जबकि छः महीने की बात करें तो छः महीने में इसने लगभग बारह परसेंट का जो है रिटर्न निकाल के अपने शेयर होल्डरों को दिया है। वहीं अगर हम एयरटेल डेट की बात करें तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि एयरटेल डेट में इसने लगभग साढ़े चार परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के अपने शेयर होल्डरों को दिया है। जबकि एक साल की अगर हम बात करें तो एक साल में सात परसेंट का रिटर्न ही निकाल के ये निगेटिव में दिया है। जबकि अगर मैक्सिमम चार्ट पैटर्न की बात करें तो मैक्सिमम चार्ट पैटर्न ये दिखा रहा है कि ये शेयर जो है जब से लिस्ट हुआ है तब से लेके अभी तक बाईस से तेईस परसेंट का निगेटिव रिटर्न निकाल के दे पाया है। और ये जो कंपनी लिस्ट हुई थी दो हज़ार ग्यारह में, तब से ये फिलहाल से नीचे गिरती हुई दिखाई दे रही है। अब हम अगर बात करें आज के इस अनाउंसमेंट या न्यूज़ की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं बीएसई की वेबसाइट पे कि सात तारीख को एक न्यूज़ निकल के आई है, उससे पहले छः तारीख को न्यूज़ निकल के आई थी। तो हम इसी न्यूज़ को इस वीडियो में तो डिटेल से देखने का प्रयास करेंगे ही। उससे पहले अगर हम थोड़ा प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न की बात कर लें तो ये समझना आसान हो जाएगा कि ये जो न्यूज़ निकल के आई हैं वो कैसी हैं और उस न्यूज़ से वो प्रमोटर पर क्या प्रभाव पड़ने वाला है। दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं इसमें जो प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न है फिलहाल आपको दिखाई दे रहा है कि सितंबर 2023 में ये प्रमोटर होल्डिंग जो पैटर्न फिलहाल दिखाई दे रहा है वो 6.87 परसेंट दिखाई दे रहा है। और इसी प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न में आपको हम दिखा रहे हैं कि ये जो प्रमोटर हैं इसमें जो विकास गर्ग जी हैं, इनका जो अगर प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न की बात करें तो 6.10 परसेंट शेयर होल्डिंग टोटल पड़ी हुई है। अर्थात जो टोटल प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न है, यानी जो टोटल प्रमोटर होल्डिंग है वो 6.87 परसेंट के आसपास है, जिसमें से विकास गर्ग जी जो हैं, जो इसके प्रमोटर हैं, उनके पास 6.1 के आसपास टोटल प्रमोटर होल्डिंग पड़ी हुई है और इसी में जो चेंजेज हुए हैं उसी के बारे में हम इस वीडियो में डिटेल से चर्चा करने वाले हैं और उसी से संबंधित न्यूज निकल के आई है। तो सबसे पहले अगर हम 6 दिसंबर के न्यूज़ की बात करें तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो न्यूज़ निकल के आई है वो एक बोर्ड मीटिंग हुई थी 6 दिसंबर को, उससे संबंधित ये न्यूज़ निकल के आई है। और इस न्यूज़ में का जो लबो लबाब ये है कि यहाँ पे आप देख रहे हैं कि कुछ दिन पहले जो ये बताया गया था कि जो प्रमोटर हैं विकास गर्ग जी, उनको 10 करोड़ जो शेयर हैं वो वो मिलने वाले हैं, अर्थात वो 10 करोड़ शेयर वो खरीदने वाले हैं। और उसी में से ये जो 10 करोड़ शेयर हैं उसमें से फ़िलहाल 6 जो दिसंबर है उसमें लगभग 3 करोड़ शेयर उनको जारी कर दिए गए हैं। और ये जो 3 करोड़ शेयर जो जारी करे गए हैं उसके बाद अभी जो है 7 करोड़ जो शेयर है उन्हें और जारी किया जाना है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो शेयर जारी किए गए हैं उसका पूरा प्राइस पहले से ही तय था, तीन रुपये चालीस पैसे के आसपास का ये शेयर जारी किया जाना था। और चूँकि पहले हम वीडियो बना के आप बताए थे कि ये जो शेयर जब जारी होंगे तो आप देखेंगे कि ये जो कंपनी है vikas ecotech limited share, ये फ़िलहाल तीन रुपये चालीस पैसे के आसपास होती हुई दिखाई देगी, जो कि आज देखने को मिला है। चूँकि जो ये शेयर जारी हुए हैं वो तीन रुपये चालीस पैसे पे जारी तो हुए हैं, साथ ही साथ इसका जो दो रुपये पचपन पैसे का इन्होंने तुरंत पेमेंट कर दिया था और जीरो पॉइंट एट फाइव जो पैसा है वो बाद में ये पेमेंट करने की बात करें हैं, यानी पच्चीस परसेंट जो पैसा है वो जो प्राइस इशू है वो जारी होने के बाद ये जारी करने वाले हैं। तो हम अगर बात करें इसके डिटेल की तो यहाँ पे सेम डिटेल वही दिया जा रहा है कि प्रेफरेंशियल बेस पे ये शेयर जारी किया गया है। और यहाँ पे भी ये बताया जा रहा है कि ये जो जारी हुआ है तीन रुपये चालीस पैसे पे ये एक एक शेयर जारी हुआ है और कितना शेयर जारी होना है उसमें से लगभग तीन करोड़ शेयर ये जारी कर दिए गए हैं। और ये जो है यहाँ पे पूरा डिटेल से जानकारी दे रहे हैं कि जो शेयर जारी हुआ है उसके बाद इनकी जो हिस्सेदारी टोटल हो गई है वो 8.24% हो गई है। और अभी हम चूँकि प्रमोटर होल्डिंग में दिखाए थे आपको कि जो विकास गर्ग जी हैं उनके पास 6.10 टोटल प्रमोटर होल्डिंग थी, उसमें 3 लाख जुड़ने के बाद ये जो है अभी फ़िलहाल जो नंबर ऑफ शेयर उनके पास हो गए हैं वो दस करोड़ छियासी लाख तैंतालीस हज़ार शेयर हो गए हैं, जो कि 8.24% टोटल हो जाते हैं। और उससे पहले शेयर जारी होने से पहले इनके पास सात करोड़ छियासी लाख टोटल इनके पास शेयर थे। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं कि जैसे शेयर जारी हुआ है तीन करोड़, उसके बाद इनकी जो होल्डिंग बढ़ के 8.24% हो गई है। और ये जो 8.24% जो शेयर होल्डिंग इनकी दिखाई दे रही है उसको आप ध्यान रखिएगा, क्योंकि अभी जो अगला हम स्लाइड देखेंगे जिसमें सात दिसंबर का न्यूज़ आया है उसमें इसका ज़रूरत पड़ेगी। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख रहे हैं कि ये जो न्यूज़ दूसरी न्यूज़ निकल के आई है वो सात दिसंबर को न्यूज़ निकल के आई है और ये भी जो है उसी जो विकास गर्ग जी हैं उनको जो शेयर जारी होने थे उससे संबंधित ही ये न्यूज़ निकल के आई है। और इसमें ये बताया जा रहा है कि इनको जो टोटल शेयर अलॉटेड होने थे 10 करोड़ शेयर, उसमें से 6 दिसंबर को तो 3 करोड़ शेयर जारी हो गए थे और जो इन्होंने फिर से अप्लाई किया था साढ़े तीन करोड़ शेयर का, वो भी इस इनको जारी कर दिए गए हैं। तो यहाँ आप देख रहे हैं इनको टोटल जो है लगभग साढ़े छः करोड़ शेयर फिलहाल जारी होते हुए नज़र आ रहे हैं और जो अभी बचे हुए हैं 10 करोड़ शेयर में से लगभग साढ़े तीन करोड़ शेयर अभी भी बचे हुए हैं। तो जल्दी आपको इससे संबंधित भी न्यूज़ निकल के आएगी और आप देखेंगे कि इनको जो है साढ़े तीन करोड़ शेयर और जारी हो गए और इनका जो 10 करोड़ का जो शेयर टारगेट लिया जा रहा था वो पूरा होता हुआ नज़र आएगा। अगर बात करें इसके पूरे डिटेल की तो सेम चीज़ यही प्रेफरेंशियल बेस पे इसको भी अलर्ट किया गया है और जो साढ़े तीन करोड़ शेयर जारी हुए हैं वो फेस वैल्यू एक रुपये के पे जारी हुए हैं और ये तीन रुपये चालीस पैसे पे प्रत्येक शेयर के हिसाब से जारी हुए हैं, जिसमें से टू पॉइंट फाइव फाइव यानी दो रुपये पचपन पैसा ये तुरंत इनको देना था जो कि पचहत्तर परसेंट होता है और पच्चीस परसेंट इनको बाद में देना था। और वहाँ पे अगर हम बात करें तो इनका जैसे ही साढ़े तीन करोड़ शेयर और जारी हुआ तो इनका जो प्रमोटर होल्डिंग है वो फ़िलहाल बदलता हुआ नज़र आया है। और अभी हम देखे थे इनके पास एट पॉइंट टू फोर जो शेयर होल्डिंग पैटर्न बना हुआ बना हुआ था छः दिसंबर को, वो फ़िलहाल बढ़कर ten point six one percent होता हुआ नज़र आया है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं ये जो साढ़े तीन करोड़ शेयर जारी होने के बाद इनका प्रमोटर होल्डिंग पैटर्न बढ़ के लगभग साढ़े दस परसेंट हो गया है। और जैसे ही जो शेष बचे साढ़े तीन करोड़ शेयर जारी होंगे तो ये आप देखेंगे कि लगभग तेरह परसेंट के आसपास होता हुआ नज़र आएगा। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं ये जो इसमें जो है प्रमोटर होल्डिंग जो पैटर्न है वो लगातार बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है और इसमें पहले आठ परसेंट फिर ये दस परसेंट और अभी जैसे ही जारी होगा तो ये बारह से तेरह परसेंट होता हुआ नज़र आएगा। और जब अगले क्वार्टर में जो शेयर होल्डिंग पैटर्न है उसका अपडेट दिया जाएगा तो आप जो है इसके प्रमोटर होल्डिंग में अच्छा खासा बदलाव देख सकते हैं। तो दोस्तों ये रहा ये जो न्यूज़ था उसके बारे में हमने चर्चा कर ली। अब हम चलते हैं थोड़ा सा इसके डेली पैटर्न के साथ साथ इसका जो सपोर्ट प्राइस और रेसिस्टेंट के साथ साथ इसका जो टारगेट दिया जा रहा है दिसंबर को उसको भी देखने का प्रयास करते हैं। अब हम अगर बात करें आज की जो टोटल क्वांटिटी ट्रेड हुई है उसकी, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं सात दिसंबर का ये अपडेट दिखाई दे रहा है और इसमें जो टोटल क्वांटिटी ट्रेड होती हुई नज़र आ रही है वो लगभग चालीस लाख उनसठ हज़ार शेयरों की टोटल ट्रेडिंग हुई है और पूरा का पूरा ये डिलीवरी के रूप में उठाता उठता हुआ नज़र आ रहा है। अर्थात इस पर ये जो न्यूज़ निकल के आई है उसके बाद इसमें लगातार जो है देख रहे हैं अच्छे वॉल्यूम के साथ ट्रेडिंग तो हुई है और अच्छा खासा क्वान्टिटी ट्रेड भी हुआ है और अच्छी खासी डिलीवरी लगभग सौ उठाई जा रही है। अब हम अगर बात करें इसके रेसिस्टेंट और सपोर्ट की, तो यहाँ पे आप देख रहे हैं जो सबसे बड़ा रेसिस्टेंट दिखाई दे रहा है वो तीन रुपये तैंतालीस पैसे के आसपास का रेसिस्टेंट दिखाई दे रहा है, जो कि फ़िलहाल अभी ये जो शेयर है इसी के आसपास ट्रेड करता हुआ नजर आया है। वहीं जो सपोर्ट प्राइस अगर दिखाई दे रहा है सबसे बड़ा, वो तीन रुपये सत्ताईस पैसे के आसपास का दिखाई दे रहा है और जो अगला जो रेसिस्टेंट दिखाई दे रहा है वो तीन रुपये चौंसठ पैसे के आसपास दिखाई दे रहा है। अर्थात इसका जो रेसिस्टेंट फिलहाल देखने को मिल रहा है वो तीन रुपये तैंतालीस पैसे से लेके तीन रुपये चौंसठ पैसे के बीच में ही इसका रेसिस्टेंट रेंज दिखाई दे रहा है। जबकि सपोर्ट प्राइस की अगर रेंज की बात करें तो वो यहाँ पे आप देख रहे हैं तीन रुपये सत्ताईस पैसे से लेके तीन रुपये छः पैसे के बीच में इसका सपोर्ट जो रेंज है वो दिखाई दे रहा है। हम अगर बात करें इसके टारगेट की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसका जो टारगेट दिया जा रहा है फर्स्ट टारगेट वो तीन रुपये अट्ठासी पैसे का टारगेट दिया जा रहा है दिसंबर में। अर्थात ये जो तीन रुपये चालीस पैसे पे फिलहाल ट्रेड कर रहा है उसमें अगर चौवालीस पैसे अब जोड़ दिया जाए तो इसका टारगेट तीन रुपये अट्ठासी पैसे बन जाता है। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि अप साइड का जो टारगेट इसका पहला दिया जा रहा है तीन रुपये अट्ठासी पैसे का, और जो लास्ट टारगेट दिया जा रहा है वो चार रुपये पचासी पैसे का। तो इस हिसाब से आप देख रहे हैं कि जो पहला टारगेट है वो चालीस पैसे ज़्यादा है, जबकि दूसरा टारगेट जो दिखाई दे रहा है वो एक रुपये चालीस पैसे ज़्यादा दिखाई दे रहा है। तो इसके टारगेट की जो दिसंबर की बात करें तो ये तीन रुपये अट्ठासी पैसे से लेके चार रुपये पचासी पैसे के बीच में ये ट्रेड करता हुआ नज़र आ सकता है और ये टारगेट को हिट कर सकता है। वहीं अगर हम बात करें इसके डाउन टारगेट की, अर्थात इसमें अगर किसी कारणवश गिरावट आती है तो ये कहाँ तक गिर सकता है, तो यहाँ जो सबसे बड़ी गिरावट देखी जा रही है वो तीन रुपये बारह पैसे के आसपास इसमें गिरावट हो सकती है और जो लास्ट तक गिरावट इसकी देखी जाएगी वो दो रुपये पंद्रह पैसे तक गिरावट हो सकती है। तो अगर कोई इसमें निगेटिव न्यूज आती है या कोई निगेटिव कारण निकल के आता है तो ये तीन रुपये बारह पैसे से लेके दो रुपये पंद्रह पैसे के बीच में ये ट्रेड करता हुआ नज़र आ सकता है। तो इसका जो टारगेट फिलहाल दिखाई दे रहा है वो अप साइड तो अच्छा खासा दिखाई दे रहा दे ही रहा है, साथ ही साथ जो डाउन साइड है वो भी अच्छा खासा गिर गिरावट के साथ दिखाई दे रहा है। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो जिसमें हमने बात करी कि इसका जो टारगेट सपोर्ट क्या है, साथ ही साथ प्रमोटर संबंधी जो न्यूज़ निकल के आई हैं उसके बारे में डिटेल से चर्चा कर ली। इसमें एक ही चीज़ कहना चाहेंगे कि कोई भी इन्वेस्टमेंट करने से पहले इसकी पूरी जानकारी लेते हुए, इसमें पूरा डिटेल एनालिसिस करते हुए कोई भी इन्वेस्टमेंट करिए और इसमें उस, उतना ही इन्वेस्टमेंट करिए जो कि आपके फाइनेंशियल हेल्थ पे कोई भी असर न डाले। तो दोस्तों ये रहा आज का वीडियो। इस चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन हिट करना तो बिल्कुल ना भूलें, ताकि नए वीडियो की जो अपडेट्स है आपको ऐसे ही समय समय पे मिलता रहे। जय हिंद दोस्तों।